कि फूलीं आ गया वन वर जहाँ तू विया एसे एम फोर वे होता एट वे वे होता है अब देखते हैं कन्क्लूजन क्या से अब देख ऑन वे सेट एक सेट को हम मेरी के मतलब इसमें रिवायड करते तो आते थे two raise to the power 21 sets two raise to the power 21 sets अब two way set associative में हमने जब cache memory को इसको दो sets में तोड़ा तो दो set में तोड़ा यानि एक set हमारा कितना size का होग्या 4 Kb यानि main memory को हमने main memory के हमने 4 Kb के sets में तोड़ दिया तो कितने sets है two raise to the power 20 sets छेक अब ऐसे अगर 국민Google का साइज सा मारा कितना था में मेमरी का साइज है हमारा 4 GB 4GB यानि कि हमारा 2 रेस्ट पावर 2 और 2 रेस्ट पावर 30 ए 4GB हो गया और 4 वे यानि 4 sets में तोड़ा तो 8KB 8KB को 4 set में तोड़ा यानि हर एक हर एक set की है एक set कितना बड़ा होगा हर एक set बड़ा होगा 2KB का 2KB रेस्ट इसटियानि 2 डॉत पावर 10 यानि तो रेस्ट पावर 32 मैने कि यह kutth पावर एक 21 ना टोर्स पावर 21 यानि की कितने टैग्नमर कितना मतलब कितने ब्लौक्स next इनकी तूर्सित पावर striéma तो 11 sets बनेंगे यानि टैग नम्र कितना हो जाएगा 21 वैसा आज एट वे का होगा एट वे तैट एससेट फम लें तो इसमें टैग नमर 22 16 वे यह तैटेटीव लें लेंगे तो टैग नमर 23 टैग साइस 23 22 का लेंगे तो 24 64 का लेंगे 25 128 वे लिए गेंगे तो त्वन्टीस एक्स हैंगे तो 27 27 टैग नमबर हो जाएगा त्वन्टीसेवन थाग नमबर हो जाएगा अब यहाँ तक तो ठीक था लेकिन जब फिफ्टीस फिव फॉट्टि इस आप पहुचेंग और टैग नमबर हमारे 27 हो जाएगा तो सब stretch यह वर्स टैग नमबर होगा अब इसके आगे तो जाने पाएंगे तो सबसे वर्स टैग नमबर किसे होता है सबसे वर्स टैग नमबर होगा 256 वे का अब यह देखो 255 यहां तिक तो ठीक था लेकिन आप फोड़ा दिमाग लागा और शुरुआज से सही से सुन रहे हो बेना किसी फोकल गवाएं तो यह जानोगे कि 256 वे में जो टैग साइस था और यह जो फुली एसोसियेटिव में जो टैग साइस था दोनों सेम थे यानि यह Цोटे एह जोटे सेट हैं कैस के सेट्स हैं और इनी को ब्लाक नमबर को इनके उपर मैप करते हैं इसलिए सबसे अधा फ्लेक्सिबल होता है और जो यहाँ पर one way था one way is the most rigid